जय हिंद दोस्तों, आप सभी को Knowledge jee 24 में स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करने वाले हैं साइंस के प्रैक्टिस सेट 1, जिसमें से कि आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के आधारित पे ये होने वाले हैं। और इस प्रैक्टिस सेट में चाहे work assistant, driver, stenographer, plant operator, scientific assistant, ये सभी पोस्ट के क्वेश्चंस रहेंगे जो कि pyq में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पूछे गए हैं और आगे भी आने की संभावना है। और ये वीडियो बेसिकली एटॉमिक एनर्जी से रिलेटेड होने वाला है, चाहे आप लोग BARC के हो, npcil या drdo, सभी के लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। और आप सभी का बार-बार एक ही कमेंट आते रहता है कि सर वर्क असिस्टेंट का एग्जाम डेट क्या रहने वाला है, चाहे प्लांट ऑपरेटर के हो। तो इस वीडियो के लास्ट में हम इस पर भी बात करेंगे और हम गारंटी के साथ बोलते हैं कि 100% क्वेश्चन यहाँ से मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, पूरा एनालिसिस करने के बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हम लाए हुए हैं, क्योंकि किसी भी एग्जाम की अगर आप लोग तैयारी करते हैं तो उसके प्रीवियस ईयर का सेट लगाना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करते हैं, जो कि ये क्वेश्चन आपके वर्क असिस्टेंट में पूछे गए क्वेश्चन हैं। सबसे फर्स्ट नंबर क्वेश्चन में पूछा गया है, प्रत्येक क्रिया के बराबर व विपरीत दिशा में एक प्रतिक्रिया होती है, यह कथन किस नियम के आधारित है। तो दोस्तों इसकी बात करें तो ये न्यूटन के तृतीय नियम पे आधारित है। अगर हम लोग इसको डिटेल्स में समझें, न्यूटन के तृतीय गति का नियम क्या होता है, तो इसके अनुसार किसी बल के संगत एक और बल है जो उसके समान और विपरीत है। न्यूटन ने इस नियम को इस्तेमाल करके संवेग संरक्षण के नियम का वर्णन किया, लेकिन असल में संवेग संरक्षण एक अधिक मूलभूत सिद्धांत है। कई उदाहरण हैं इनके संवेग संरक्षित होता है, लेकिन तृतीय नियम मान्य नहीं है। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपके पूछा गया, एक अंतरिक्ष यात्री अपने सहपाठी को चंद्रमा की सतह पर सुन नहीं सकता है, क्योंकि इसके पीछे रीजन क्या है कि उत्पादित आवृत्ति ध्वनि आवृत्ति से अधिक होती है, या रात्रि में तापमान बहुत कम और दिन में अत्यधिक होता है, या ध्वनि प्रचारित करने का माध्यम नहीं होता है। नेक्स्ट बात करें तो चंद्रमा की सतह पर कई क्रेटर हैं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ध्वनि प्रचलित करने का माध्यम नहीं होता है। तो अगर हम लोग इसके डिटेल्स में समझें तो यहाँ पे एक अंतरिक्ष यात्री अपने सहपाठी को चंद्रमा की सतह पर सुन नहीं सकता क्योंकि वहाँ पे ध्वनि प्रसारित करने का कोई माध्यम नहीं है। ध्वनि तरंगों के संचरण के लिए द्रव्यात्मक माध्यम होना जरूरी है, परंतु चंद्रमा पे वायुमंडल नहीं होने के कारण वहाँ द्रव्यात्मक माध्यम नहीं है, इसलिए चंद्रमा पर ध्वनि तरंगों का संरक्षण या संचरण नहीं हो पाता। फलतः चंद्रमा के धरातल पर दो व्यक्ति ध्वनि संचारित न होने के कारण एक दूसरे से बात को नहीं कर सकते या नहीं सुन सकते।
तो दोस्तों देखिए सबसे जो इम्पोर्टेंट होता है आपका यही होता है, इसी से क्वेश्चन जो आगे आपके आने की चांसेस हैं वो आपके आ सकते हैं। नेक्स्ट जो हम लोग अगर बात करें यहाँ पे, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके बताया गया है, क्वेश्चन पूछ रहा है निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है। तो देखिए मैनोमीटर का दाब ये सही है, कार्ब्यूरेटर आंतरिक दहन इंजन ये भी सही है। यहाँ पे पूछा गया जो सुमेलित नहीं है उससे आधारित, तो दोस्तों कार्डियोग्राफ हृदय गति से रिलेटेड होता है, ये भी सही है। सिस्मोमीटर पृष्ठ तल की वक्रता, ये दोस्तों गलत है, ठीक है, आपका ये आंसर नहीं होगा। तो अगर हम लोग बात करें सिस्मोमीटर से रिलेटेड, तो ये भूकंप मापी भूगति के एक घटक को प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष विधि से अधिक यथार्थ यथार्थतापूर्वक अभिलिखित करने वाला उपकरण है। सुपरिचित प्राकृतिक भूकंपों, भूमिगत परमाणु परीक्षण एवं पेट्रोलियम अन्वेषण आदि में मनुष्यकृत विस्फोटों तथा तेज हवा, समुद्री तरंग, तेज मानसून एवं समुद्र क्षेत्र में तूफान या अवनमन आदि से उत्पन्न सूक्ष्म कणों के कारण भूगति उत्पन्न हो सकती है। तो देखिए इसमें से दो तीन क्वेश्चन आपके और भी इम्पोर्टेंट बन रहे हैं, जो कि आप लोग ध्यानपूर्वक पढ़िएगा और आगे आपके एग्जाम्स में इसी से क्वेश्चन रिलेटेड आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपके प्लांट ऑपरेटर बार्क के प्लांट ऑपरेटर में आपके पूछे गए थे। तो इस क्वेश्चन में देखिए क्या बोला गया, एक मनुष्य का तापमान यहाँ पे देख सकते हैं तापक्रम 60 डिग्री सेल्सियस है, तो उसका तापक्रम फ़ारेनहाइट में क्या होगा। तो दोस्तों देखिए इसके निकालने का एक तरीका होता है। तो सबसे पहले इसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे कि जो आपके तापक्रम दिए गए हैं उसमें 1.5 से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो आपके कितने आ जाएंगे, 1.5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे आपके 108 आ जाएंगे। इसमें से आपको क्या करना है, 32 ऐड कर देना है, तो जो आंसर आएगा वही आपका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों 114 एफ आपके राइट आंसर हो जाएंगे। तो देखिए यहाँ पे आपके कुछ वही डिटेल्स में यहाँ पे बताया गया है। फिर सेल्सियस को केल्विन में बदलने के लिए आपको 273 धन करना होता है। तो देखिए यहाँ पे केल्विन वाले जो है वो वर्क असिस्टेंट के एग्जाम्स में पूछे गए थे। नेक्स्ट बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं कि पृथ्वी की आयु का निर्धारण निम्न में से किस विधि द्वारा किया जाता है। तो दोस्तों पृथ्वी की आयु का जो निर्धारण है वो आपके यूरेनियम के द्वारा निर्धारित किया जाता है। ये भी आपको प्लांट ऑपरेटर के एग्जाम्स में पूछे गए थे। नेक्स्ट बात करें तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि पृथ्वी की आयु के मापन की सर्वोत्तम विधि यूरेनियम विधि है। कार्बन डेटिंग से पौधों की उम्र का पता लगाया जाता है। जैव तकनीक के द्वारा वनस्पति एवं जैविक तत्वों के उन्नत उन्नतीकरण के लिए प्रयोग की जाने वाली तकनीक है। इसमें से देखिए आपके एक और इम्पोर्टेंट्स हैं, वो आप लोग देख सकते हैं कार्बन डेटिंग से पौधों की उम्र का पता लगाया जाता है। ये आपको दोस्तों npcil के नरोड़ा के प्लांट ऑपरेटर एग्जाम्स में पूछे गए थे।
नेक्स्ट यहाँ पे हम लोग अगर बात करें तो दोस्तों देखिए, अगर आप सभी के बीच में कुछ डाउट भी आता होगा तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर करिएगा और कितना आपका सही आंसर हो रहा है ये भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और इससे पहले देखिए हम इसके ऑफिशियल जो पेपर हैं वो मैं ऑलरेडी करवा रखा हूँ, ठीक है, उसमें करवाए नहीं थे हम लोग, ऑलरेडी क्या किए थे पेपर आपको अपलोड यूट्यूब पे किए हुए हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम बिल्कुल ए टू जेड पहले एक एक करके सॉल्यूशन लाएंगे, तो इसके लिए आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, आपको बस सीक्वेंस में क्या करना है पढ़ते जाना है। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक भी करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके अपने बेल आइकन को दबा के रखिएगा ताकि ऐसे ही नोटिफिकेशन आप। तो दोस्तों आप सभी के लिए एक बहुत ही बम्पर ऑफर भी है, जो कि मात्र आपके निन्यानवे रुपया में आपको, ठीक है, निन्यानवे रुपया में आपको पंद्रह plus P Y Q practice set मिलेंगे। फिर उसके बाद इसके पी डी एफ्स मिलेंगे, फिर आपको यहाँ पे सात प्रैक्टिस सेट क्वेश्चंस मिलेंगे, ठीक है। तो आपके देखिए अगर आप लोग जो भी इच्छुक हैं आप लोग बिल्कुल ले सकते हैं। हम आपको यहाँ पे नंबर दे देते हैं, इस पे आप लोग को अगर हेल्पलाइन चाहिए तो आप लोग बिल्कुल इस पे पता कर सकते हैं। तो देखिए जो मैं आपको यहाँ पे सब्सक्रिप्शन वाला बैच है वो बहुत ही शानदार है और उससे आपके हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन मिलेंगे। क्वेश्चन देखिए इससे भी मिलेंगे, लेकिन इस पर क्या होता है कि रेगुलर हम लोग नहीं ला पाते हैं क्योंकि मेरे पास टाइम बहुत ही कम रहता है, तो इस कारण से। तो दोस्तों चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अब हम लोग चलेंगे। अब हम लोग जानेंगे ट्रांसफार्मर के क्रॉड बनाने के लिए निम्नलिखित पदार्थों में से कौन सा अधिक उपयुक्त होता है। ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आपके प्लांट ऑपरेटर npcil में भी पूछा गया था, फिर ये आपके BARC के प्लांट ऑपरेटर में भी क्वेश्चन पूछा गया था। तो ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आप सभी के लिए है। तो इसकी अगर हम लोग राइट आंसर की बात करें तो आपके नर्म लोहा हो जाएगा। तो देखिए इसका आंसर क्या दिया गया, ट्रांसफार्मर के क्रॉड बनाने के लिए नर्म लोहा अधिक उपयुक्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एक फ्यूज तार का उपयोग डैश के लिए होता है। तो दोस्तों अगर हम लोग एक फ्यूज तार की बात करें तो ये अत्यधिक धारा प्रवाह के समय विद्युत परिपथ को तोड़ने का काम होता है। तो देखिए जैसे हम लोग मान लेते हैं कि ये मेरा बल्ब हो गया, ठीक है, तो ये क्या किया गया है कि आपके एक ये फ्यूज है, आपके इस फ्यूज से, ठीक है, कनेक्शन किया हुआ है। तो ये फ्यूज का क्या होता है कि गलनांक बहुत ही ज़्यादा कम होता है, जिसके कारण आपके यहाँ पे धारा करंट बहुत ज़्यादा फ्लो हो रहा है। तो ये क्या होगा, ये ब्रेक हो जाएगा, बट यहाँ पे बल्ब को कुछ भी इफेक्ट नहीं होने देगा। तो यही इसका यूज होता है। तो इसे इसलिए इसका राइट आंसर अत्यधिक धारा प्रवाह के समय परिपथ को तोड़ने का काम होता है। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे वही लिखा हुआ है, एक फ्यूज तार अत्यधिक धारा प्रवाह के समय विद्युत परिपथ को तोड़ने का कार्य करता है। फ्यूज तार का गलनांक कम होता है तथा उसे परिपथ के साथ श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। तो देखिए ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो कि आपके वर्क असिस्टेंट में क्वेश्चन पूछे गए हैं श्रेणी क्रम वाला, ठीक है। तो आप लोग इसको भी याद रखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन में आने की संभावना है।
नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें, चटका हुआ कांच चटकीला प्रतीत होता है, ये किसके कारण होता है? तो दोस्तों देखिए, ये क्वेश्चन अभी हाल ही के एग्जाम में से, जो कि drdo का अभी जो एग्जाम हुआ था उसमें पूछे गए थे। तो इसका राइट आंसर क्या होगा आप सभी को बताना है। चटका हुआ कांच चटकीला प्रतीत होता है, तो इसके जो आंसर है वो पूर्व आंतरिक परावर्तन के कारण होता है। तो देखिए इसको आप लोग ध्यान से समझिएगा क्योंकि इससे आगे भी आने की संभावना है इस टॉपिक से। जब कोई प्रकाश की किरण एक माध्यम से चलकर दूसरे माध्यम से टकराती है तो टकराने के पश्चात उसका संपूर्ण भाग उसी माध्यम में लौट आता है। प्रकाश की इस घटना को पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहते हैं। तो देखिए आपके लाइट चैप्टर एक ऐसा है, इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और लाइट चैप्टर से करीबन आपको चार से पाँच क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और लाइट चैप्टर जो है मैं आपको बिल्कुल बेसिक से बता रखा हूँ, तो जो भी नहीं देखे होंगे वो क्लास टेंथ के प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, क्योंकि उसमें हम बहुत अच्छे से बताए हुए हैं और बहुत ही छोटा-छोटा वीडियो है, लेकिन आपके बहुत ही यूजफुल होने वाला है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें, किसी पृष्ठ के जिस भाग से पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है वह चमकने लगता है, तो ये भी आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। इसमें से एक और आपके इंपॉर्टेंट है, आपके जब भी रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, ठीक है, यहाँ पे इंसिडेंट रे आया, ठीक है, ये रिफ्लेक्टेड रे हो गया, तो इसके बीच में जो आपके एंगल बनते हैं आई, यहाँ पे आर, बीच में आपका एक नॉर्मल जाएगा, तो यहाँ पे angle I equal to angle R होता है, ठीक है, ये आपके लिए इम्पॉर्टेंट है। और आपके क्वेश्चन जो पूछे गए थे तो angle I equal to thirty degree दे दिया गया था और एंगल are आपके पूछे गए थे, तो एंगल are भी आपका क्या होगा, थर्टी डिग्री होगा, ये drdo के एग्जाम में पूछे गए थे। और आपके एक और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि वर्क असिस्टेंट में पूछे गए थे इसी टॉपिक से रिलेटेड। उसमें क्वेश्चन कुछ इस प्रकार था कि आपके यहाँ पे angle I equal to zero degree दिया गया था, ठीक है, इसको बोला गया था कि इसका रिफ्लेक्शन कैसे होगा, ऑप्शन चार दिए गए थे, ठीक है, चार फिगर, उसमें से एक फिगर को सेलेक्ट करना था। तो इसका जो फिगर आपका होगा, तो देखिए ये कुछ मेरा यहाँ पे सरफेस पॉलिश्ड सरफेस हो गया, यहाँ से जब लाइट आ रहा है, ठीक है, तो यहाँ से क्या हो रहा है, वापस हो रहा है, जिस एंगल से लाइट आ रहा है उसी एंगल से आपका लाइट क्या होगा, वापस होगा। लेकिन यहाँ पे जो आपके क्वेश्चन में दिए गए थे angle I equal to zero degree, तो एंगल are भी आपका क्या हो जाएगा, जीरो डिग्री होगा, तो इसकी जो परावर्तन होगी वो नॉर्मल से होगी, ठीक है, ये आपके क्या है जीरो डिग्री, तो यहीं से आपके यहाँ पे लाइट आएंगे और इसी माध्यम से आपके लाइट वापस भी चले जाएंगे। तो यही फिगर में आपको सेलेक्ट करना था। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, पदार्थ के परमाणविक सिद्धांत सर्वप्रथम किसने प्रस्तावित किया, तो ये देखिए सीडीएस में भी पूछा गया है और ये आप सभी के लिए आगे आने वाले एग्जाम्स में भी पूछने की संभावना है। तो, तो देखिए इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो आपके यहाँ पे जॉन डाल्टन हो जाएगा। ठीक है, अगर इसके बारे में डिटेल्स में अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं, इससे आगे भी आपके एक से दो क्वेश्चन बन रहे हैं, तो आपको इसको अच्छे से समझना है। जॉन डाल्टन 6 सितंबर सत्रह सौ छियासठ से 7 जुलाई 1844 एक अंग्रेज वैज्ञानिक थे। तो पूछा जाएगा जॉन डाल्टन किस प्रकार के वैज्ञानिक थे, तो वो अंग्रेज वैज्ञानिक थे जिन्होंने पदार्थ की रचना संबंधी संबंधी सिद्धांत का प्रतिपादन किया, जो डाल्टन के परमाणु सिद्धांत के नाम से प्रचलित हुआ। अब आपके यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि यहाँ पे रचना संबंधित सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है, तो आपके क्या हो जाएंगे डाल्टन, और इन्हीं के नाम पे ये सिद्धांत फेमस भी हो गया। डाल्टन का जन्म सन सत्रह सौ छियासठ ईस्वी में इंग्लैंड के एक गरीब जुलाहा परिवार में हुआ था। बारह वर्ष की आयु में उन्होंने एक शिक्षक के रूप में अपनी जीविका शुरू की। सात साल बाद वह एक स्कूल में प्रिंसिपल बन गए। सन सत्रह सौ तिरानवे में जॉन कॉलेज में गणित, भौतिकी एवं रसायन शास्त्र पढ़ाने बेब लिए मैनचेस्टर चले गए। ठीक है, इसके लिए कहाँ पे चले गए, तो मैनचेस्टर चले गए। वहाँ पर उन्होंने अपने जीवन का अधिकांश समय यहाँ पे देख सकते हैं शिक्षण एवं शोध कार्य में व्यतीत किया। सन 1803 में इन्होंने अपने परमाणु सिद्धांत को प्रस्तुत किया, जो द्रव्यों के अध्ययन के लिए एक महत्वपूर्ण सिद्धांत साबित हुआ। तो दोस्तों वहाँ से आपके बहुत सारे दो से तीन क्वेश्चन जो आपका है ये भी पॉइंट ऑफ एग्जाम व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। रेडियोधर्मिता की खोज किसने की थी? तो रेडियोधर्मिता की खोज के बारे में अगर हम लोग बात करें तो वो हेनरी के द्वारा किया गया था। अब इसके बारे में अगर हम लोग डिटेल्स में जानेंगे तो अंटोइन हेनरी बेकेरल 15 दिसंबर अठारह सौ बावन से 25 अगस्त 1908 एक फ्रांसीसी भौतिक शास्त्री था। अब पूछा जाएगा हेनरी जो कि एक भौतिक शास्त्री था, ठीक है, जिन्होंने नोबेल पुरस्कार विजेता और मैरी क्यूरी तथा पियरे क्यूरी के साथ रेडियोधर्मिता के अन्वेषक थे, जिसके लिए तीनों को 1903 में भौतिकी में नोबेल पुरस्कार दिया गया। तो नोबेल पुरस्कार से रिलेटेड भी इसमें क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। फिर उसके बाद रेडियोधर्मिता के अन्वेषक थे, ठीक है, तीनों का नाम भी आपको पूछ सकता है। तो दोस्तों आपको क्या करना है, तीनों का नाम यहाँ पे लर्न करना है। नेक्स्ट जो आपके आपकी इम्पोर्टेंट है, दो परमाणुओं के समस्थानिक को कहा जाता है। तो देखिए दो परमाणुओं के समस्थानिक जो होते हैं उसमें से क्या होते हैं कि उनके न्यूट्रॉनों की संख्या तो समान होती है, लेकिन उसमें परमाणु द्रव्यमान क्या होते हैं, भिन्न होते हैं। तो ये आपको क्या करना है, याद करना है। देखिए आपके सेम वही क्वेश्चन ऑप्शन सेकंड में भी दिया गया, उनका एक परमाणु क्रमांक समान हो परंतु उनकी परमाणु संख्या भिन्न हो। इसमें देखिए थोड़ा सा उल्टा किया गया। तो बहुत सारे स्टूडेंट क्या होते हैं कि इसमें कन्फ्यूजन हो जाते हैं, आपको कन्फ्यूजन नहीं होना है। इसका राइट आंसर ए नंबर है।
तो आइए इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग जान लेते हैं। समस्थानिक एक ही तत्व के परमाणु जिनकी परमाणु संख्या समान होती है, लेकिन इसमें परमाणु भार क्या होते हैं, अलग अलग होते हैं, उन्हें समस्थानिक कहा जाता है। इनमें प्रत्येक परमाणु में समान प्रोटॉन होते हैं, जबकि न्यूट्रॉन की संख्या अलग अलग हो रहती है। इस कारण परमाणु संख्या तो समान रहती है, लेकिन परमाणु का द्रव्यमान अलग अलग होते हैं। तो सेम जो हम लोग आपको बताए हुए थे, जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? तो दोस्तों जीव विज्ञान की अगर हम लोग बात करें यहाँ पे, तो आपके यहाँ पे हो जाएंगे लेमार्क तथा ट्रेविरिनियस, ठीक है, ये आपके जीव विज्ञान की खोज किए थे। तो आइए यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं। आधुनिक जीव विज्ञान एक बहुत विस्तृत विज्ञान है जिसकी कई शाखाएं हैं, जिसमें से आपको बायोलॉजी, जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सबसे पहले लेमार्क और ट्रेविरेन, ट्रेविरेनस नाम के वैज्ञानिकों ने 1801 ईस्वी में किया था। नेक्स्ट आपके यहाँ पे अगर हम लोग बात करें, निम्नलिखित में से किसे वर्गीकी का पितामह कहा जाता है? तो वर्गी तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके लीनियस, ठीक है। पूरा नाम देखिए इसका क्या है, कार्ल लीनियस लैटिन, ठीक है, कार्ल लीनियस इसका पूरा नाम है, जो कि लैटिन या कार्ल वॉन लीने तेईस मई सत्रह सौ एक से लेकर दस जनवरी सत्रह सौ अठहत्तर एक स्वीडिश वनस्पति शास्त्री, चिकित्सक और जीव विज्ञानी थे, जिन्होंने द्विपद नामकरण की आधुनिक अवधारणा की नींव रखी थी। इन्हें आधुनिक वर्गीकी वर्गीकरण के पिता के रूप में जाना जाता है। साथ ही यह आधुनिक परिस्थिति के प्रणेता प्रणेताओं में प्रणेताओं में से एक है। मूलतः यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, मूलतः जीव जंतुओं के वर्गीकरण को वर्गीकी टैक्सोनॉमी या वर्गीकरण विज्ञान कहते थे, किंतु आजकल इसे व्यापक अर्थ में प्रयोग विज्ञान, यहाँ पे देख सकते हैं प्रयोग विज्ञान कहा जाता है और जीव जंतुओं के वर्गीकरण सहित इसे ज्ञान के विविध क्षेत्रों में प्रयोग में लाया जाता है। अतः वस्तुओं व सिद्धांतों और अलग-अलग किसी भी चीज़ का भी वर्गीकरण किया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन आपका जो कि यहाँ पे दिया गया है कि मूलांकुर के अतिरिक्त पौधों के किसी भी भाग में विकसित होने वाली जड़ें कहलाती है। तो इसका आपका राइट आंसर देखिए क्या हो जाएगा। तो चलिए इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग डिटेल्स में ही पढ़ लेते हैं। तो अपस्थानिक जड़ निकलने के समान स्थान जैसे प्राथमिक मूल अथवा उसकी शाखाओं के अतिरिक्त पौधों के किसी अन्य अंग से निकली हुई जड़ मूसला जड़ों के समान ही अपस्थानिक जड़ें झकरा जड़ें भी भोजन संग्रह हेतु या पौधों को सहारा देने हेतु विभिन्न प्रकार के रूपांतरित हो जाती है। तो यहाँ पे आपके क्या हो जाएंगे दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं ये जो पॉइंट है आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें क्वेश्चन नंबर लास्ट की, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मानव त्वचा का अध्ययन करने वाली विज्ञान कहलाती है। तो मानव, ठीक है, त्वचा की अध्ययन करने वाली विज्ञान को कहते हैं डर्मेटोलॉजी। तो आइए इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा जान लेते हैं। त्वचा विज्ञान औषधि शास्त्र की वह शाखा है जिसके तहत बाल, नाखून, त्वचा और इससे संबंधित रोगों का अध्ययन किया जाता है। यह औषधि और शल्य चिकित्सा दोनों के संदर्भ में से एक पृथक विद्या है। एक त्वचा रोग विशेषज्ञ रोगों को बृहत्तर उपचार तो करता ही है, साथ ही बाल, नाखून और त्वचा से संबंधित सौंदर्य संबंधित समस्या का भी निदान करता है। तो दोस्तों आज का मेरा यही लास्ट क्वेश्चन था। उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, ठीक है। और आप लोगों को लगता होगा कि उसमें पंद्रह क्वेश्चन ही करवाए थे, लेकिन अगर आप लोग अच्छे से पढ़िएगा तो उसमें बहुत सारा क्वेश्चन आपके बन रहे हैं। उसमें करीबन आपके पैंतालीस क्वेश्चन के आसपास हम करवा रखे हैं, जिसमें से pyq भी थे। और दोस्तों इसी के साथ अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर भी जरूर करिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।